लॉन्च वीक है, ठीक है? चौबीस, पच्चीस, छब्बीस। चौबीस कल का दिन ख़त्म हो गया, पच्चीस और छब्बीस इज़ आर लॉन्च वीक. यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जितनी भी टीम्स खेल रही हैं, ये जो ऑरेंज में आपको दिख रहा है ना, ये जितने भी ऑरेंज में आपको दिख रहा है, इन सारे डेज का पॉइंट्स कैलकुलेट किया जाएगा to to find out who is going to the grand finals, जो तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह पे हैं, जिसके लिए जो पिचहत्तर लाख का प्राइस पूल है, समझ रहे हो, ये उनके लिए सोलह टीम। सो नाउ अब वीक वन लॉन्च वीक हो गया, यहाँ पे सारी चौबीस टीम्स को मौका मिल रहा है कि आप अपने लिए कुछ you know जो वीक वन लॉन्च या फिर जो ऑरेंज पॉइंट्स है, सुपर वीकेंड आप बोल सकते हो उसको। This is basically super weekend one, जहाँ पे सारी चौबीस की टीम्स क्वालिफाइड हुई हैं। तो ये जितने भी पॉइंट्स आप यहाँ पे अर्न करते हो, that will help you in getting seeding, ठीक है। वीक वन लॉन्च पे आपने जैसा खेला, आपको सीडिंग मिलेगा, आपकी ग्रुप्स बनेंगी, ग्रुप ए बी सी बनेंगी, ठीक है। अगर फर्स्ट आते हो तो group A, second group B, third group C, वैसे करके होता है। फोर्थ आते हो फिर से ग्रुप ए। तो उस बेसिस पे वीक टू क्वालिफायर्स में will have new groups being formed and वो लोग चार दिन के लिए खेलने वाले हैं। They gonna play for four days. वहाँ पे ट्वेंटी फोर टीम्स में से सिर्फ सोलह टीम्स, यहाँ पे पहली बार वीक टू में सिर्फ सोलह टीम्स ही फाइनल्स खेलेंगी, जो कि तीन दिन का रहेगा। तो जो टीम्स लेफ्ट आउट हो जाएंगी उनके लग गए, ठीक है, उनके लिटरली लग गए, क्योंकि लिटरली उसके बाद एक और वीक है to qualify for the top sixteen, ठीक है। यहाँ पे हो गया, ये ख़त्म हुआ, फिर वीक थ्री स्टार्ट होगा, फिर वापस से चौबीस टीम्स फिर से खेलने लग जाएंगी। They will be trying to play over the four days on qualifiers, qualifiers होंगे उनके, उसके बाद फिर फाइनल्स होगा। एक और चीज़ आई थिंक, uh, जो हमारे क्वालिफायर्स हैं दिन के तीन मैचेस रहेंगे और जो फाइनल्स हैं दिन के चार रहेंगे, ठीक है। और वीक थ्री फाइनल्स, ये आखिरी वीक है, सबसे इंपॉर्टेंट वीक। इस वीक पे जिसने क्वालिफाई कर लिया, जो अगर दो बार क्वालिफाई कर ली, मान लो वो टॉप सिक्सटीन में आ गई, फाइनल्स में उसका रास्ता तय है, ठीक है। और जो नहीं कर पाए तो उनका ब-, हो गया बाय बाय टाटा। तो उसके बाद ये cumulative scores week one, week two, week three में जितने भी आपने पॉइंट सिर्फ इन्हीं वीक्स में जिन जिन टीम्स ने कमाया है, उसके top sixteen teams will go for the grand finals and वहाँ पे वो पिचहत्तर लाख के प्राइस पूल के लिए कम्पीट करेंगी, ठीक है। समझ गए लॉन्डो? Any doubt?